नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Emitra Solution में। दोस्तों आज इस Video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किसी भी दुकान का रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से कर सकते हो, वो भी CSC के माध्यम से। पिछले दिनों हुई एक मीटिंग में CSC के सीईओ दिनेश जी त्यागी ने बताया था कि आप किसी भी छोटी मोटी दुकान का रजिस्ट्रेशन है वो कर सकते हैं और अच्छी कमाई कर सकते हैं, वो भी केवल तीस रुपये में आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। तो किस प्रकार से आप रजिस्ट्रेशन करोगे वो सारी जानकारी इस Video में आपको मिल जाएगी, तो बने रहिए इस Video में। तो Video को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें और पूरी प्रक्रिया समझें कि किस प्रकार से आपको रजिस्ट्रेशन करना है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस Video को। Video पसंद आ जाता है तो Video को लाइक और शेयर ज़रूर करें और Comment box में comment भी लिखें। Channel पर नए हैं तो Channel को subscribe करके बेल के आइकन को दबा लें। तो दोस्तों सबसे पहले आपको आ जाना है डिजिटल सेवा पोर्टल के ऊपर और यहाँ पर आते ही आपको यहाँ जो सर्च बार है इस सर्च बार में आपको लिखना है IRCTC, ये आपको लिखना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो क्लिक करते ही या इंटरप्रेस करोगे तो आपके सामने इस प्रकार से दो ऑप्शन आ जाएंगे। इनमें से आपको एक पर क्लिक करना है, क्लिक here पर, यानी IRCTC registration, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको होम पेज पर है जो क्लिक करना है तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन है जो ओपन हो जाएंगे इस प्रकार से। तो ये सारे जब ऑप्शन आपके सामने ओपन हो जाएं तो आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है उद्यम ज्योति रजिस्ट्रेशन। आपको उद्यम ज्योति रजिस्ट्रेशन है जो क्लिक करना है। इसके बारे में पिछले दिनों दिनेश जी त्यागी ने भी आप सभी को बताया होगा। तो आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना है। सबसे पहले यहाँ पर उस दुकानदार का जो नाम है वो लिखना है, उसके बाद में उसका मोबाइल नंबर और उसके बाद में उसकी ईमेल आईडी और फिर टाइप ऑफ रजिस्ट्रेशन। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले अपना नाम है जो लिख देता हूँ, क्योंकि मैं डेमो दिखा रहा हूँ तो आपको डेमो लिख देता हूँ। यहाँ पर मोबाइल नंबर कोई भी आप यहाँ पर डाल सकते हो। इसके बाद में ईमेल आईडी, तो ईमेल आईडी भी मैं यहाँ पर डाल देता हूँ क्योंकि मैं सब डेमो करके आपको दिखा रहा हूँ। इसके बाद में आपको profit, type of registration, profit, for profit और नॉन प्रॉफिट है। यदि दुकानदार प्रॉफिट के लिए काम कर रहा है तो आपको यहाँ पर फॉर प्रॉफिट लिखना है। इसके बाद में यहाँ पर यदि उसकी फेसबुक आईडी है तो आप उस दुकानदार की फेसबुक आईडी भी लगाओगे। यदि ट्विटर आईडी उसकी है तो ट्विटर आईडी भी लगा दोगे। इसके बाद में लिखा है do you have UAM, यानी यहाँ पर आपको उद्योग आधार मेमोरेंडम जो है वो आपको लिखना है। यदि है तो यस और नहीं है तो नो पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद में आपको लिखना है टाइप ऑफ ओनरशिप है, तो यहाँ पर ओनरशिप का जो टाइप है वो आपको यहाँ से सिलेक्ट करके लिखना है कि सोसाइटी है या ट्रस्ट है के माध्यम से है या इंडिविजुअल है या अंडर कंपनी एक्ट है। तो आपको इंडिविजुअल है तो दुकान, यदि इंडिविजुअल है तो इंडिविजुअल आपको यहाँ पर लिख देना है। इसके बाद में नेम ऑफ इंटरप्राइजेज, तो इंटरप्राइज का नाम आपको यहाँ पर लिखना है, यानी दुकान का नाम क्या है तो वो आपको यहाँ पर लिख देना है, तो वो भी मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। तो इसके बाद में मेजर एक्टिविटी, यानी कौन सी मेजर एक्टिविटी उस दुकान के अंदर होती है तो वो आपको यहाँ से लिखनी है। कुछ भी हो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो।
यदि इनमें से कोई नहीं है तो आप नीचे नीचे आओगे, यहाँ पर अदर लिखा हुआ तो अदर आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर जैसे मैं फूड एंड फूड बेवरेज लिख रहा हूँ तो आपको फूड बेवरेज और इसके बाद में ब्रीफ डिस्क्रिप्शन ऑफ इंटरप्राइज, दुकान के बारे में थोड़ा डिस्क्रिप्शन में आपको ब्रीफ डिस्क्रिप्शन है वो देना है, यानी संक्षिप्त विवरण यहाँ पर आपको दुकान का देना है। तो कुछ भी आप यहाँ पर लिख सकते हो, कुछ भी लिख सकते हो आप यहाँ पर अपनी दुकान के बारे में। तो वो यहाँ पर लिखने के बाद में आपको यहाँ पर पोस्टल एड्रेस है वो यहाँ पर लिखना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर जो स्टेट है वो सिलेक्ट करना है। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद में आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट है जो सिलेक्ट कर लेना है और पिन कोड लगाना है। पिन कोड के बाद में मेल फीमेल कितने यहाँ पर हैं, यानी नंबर ऑफ पर्सन एम्प्लॉयड, कितने मजदूर यहाँ पर काम करते हैं तो वो लगानी है, कितने मेल हैं और कितने फीमेल हैं और कितने अदर्स हैं। इसके बाद में प्रीवियस ईयर एनुअल टर्नओवर, तो पिछले साल का जो टर्नओवर है वो कितना है उस दुकान का, तो वो भी आपको यहाँ पर लिखना है। इसके बाद में आपको investment in plant and machinery, यानी इन्वेस्टमेंट कितना किया है उस प्लांट के ऊपर, उस दुकान के ऊपर, उसकी मशीनरी के ऊपर, तो वो भी आपको यहाँ पर लिख देना है। इसके बाद में आर यू एन एक्सपोर्टर, यानी क्या आप कोई भी चीज़ एक्सपोर्ट भी करते हो तो यस या नो में से आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है। यदि यस है तो यस लगाना है, वरना नो कर देना है। इसके बाद में do you have N G O registration number, तो क्या आपके पास में एनजीओ रजिस्ट्रेशन नंबर है? यदि आपने एनजीओ से रजिस्ट्रेशन करवाया तो आपके पास में एनजीओ रजिस्ट्रेशन नंबर भी होगा। यदि है तो यस करना है, यदि नो है तो नो कर देना है। इसके बाद में जीएसटी नंबर आपके पास में है तो वो लगाना है, और यदि नहीं है तो नो कर देना है। यहाँ पर जीएसटी नंबर है तो आपको नंबर लगाने हैं। इसके बाद में is your enterprise doing digital transaction, यानी क्या आपकी दुकान जो है वो डिजिटल ट्रांजैक्शन करती है या नहीं, यस या नो में से आपको कर देना है। तो यस आपको कर देना है यहाँ पर, ताकि क्योंकि डिजिटल ट्रांजैक्शन होती ही रहती है। इसके बाद में है ऑनर मेजोरिटी की पर्सन डिटेल, यहाँ पर जो ऑनर है, मालिक है दुकान का, उसका आपको यहाँ पर डिटेल लिखना है कि उसका नाम क्या है, नेम ऑफ ऑनर, तो मैं यहाँ पर डेमो लिख देता हूँ। इसके बाद में आपको यहाँ पर सोशल ग्रुप ऑफ ऑनर है, तो ऑनर का जो सोशल ग्रुप है वो लिखना है, S C S T O B C जो भी है, तो यहाँ पर जो भी है आपको यहाँ पर भर देना है। इसके बाद में है do you have Aadhaar number, तो आपके पास में क्या आधार नंबर है, तो यस या नो में से आपको एक सिलेक्ट कर देना है। और इसके बाद में जेंडर ऑफ ऑनर, तो यहाँ पर मालिक का जो जेंडर है वो आपको यहाँ पर लिख देना है। इसके बाद में आपको लिखना है expression enterprise, do you have a business idea, तो क्या आपके पास में कोई बिजनेस आइडिया है, यस यदि है तो यस, और यदि नहीं है तो आपको नो कर देना है। Whether you require any assistant, क्या आपको कोई असिस्टेंट की ज़रूरत है, तो आप यस या नो में से एक कर दोगे। इसके बाद में है लिखा हुआ have you attended any skill development program, क्या आपने कोई भी स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम को अटेंड किया है, तो यस या नो में से आपको एक सिलेक्ट कर देना है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर भरी जा चुकी है। इसके बाद में आपको एक बार फिर से चेक कर लेना सारी जानकारी, और जैसे ही सारी जानकारी सही ढंग से भरी जाएगी उसके बाद में आपको यहाँ पर सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट बटन पर क्लिक करोगे तो रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ से मिल जाएगा। इसके बाद में आपको यहाँ पर जो पेमेंट है वो कर देनी है। तो आपकी जो पेमेंट है वो चार रुपये आपको यहाँ पर पेमेंट है वो करनी है। तो आपको यहाँ पर चार रुपये पेमेंट करनी है। आपको ग्राहक से तीस रुपये लेने हैं। यहाँ पर आपकी वी एल ई I D है वो आ जाएगी। इसके बाद जो है रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा और यहाँ पर जो रिफंडेड अमाउंट है वो चार रुपये है, तो वो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है और पेमेंट कर देनी है। तो मैं पेमेंट वाले बटन पर चला जाता हूँ। तो पेमेंट वाले बटन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार से रेफरेंस नंबर इत्यादि आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड लगाना है CSC ID का, उसके बाद में वैलिडेट करना है, उसके बाद में आपसे पिन नंबर मांगेगा, आपको पिन नंबर लगाने हैं और यहाँ पर भुगतान कर देना है। तो इस प्रकार से आप किसी का दुकान का जो रजिस्ट्रेशन है वो कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको ये Video पसंद आया हो। यदि Video पसंद आ जाता है तो Video को लाइक और शेयर करें, साथ ही साथ में Comment box में comment भी लिखें और Channel के ऊपर नए हैं तो Channel को subscribe करके बेल के आइकन को जरूर दबा लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन तुरंत ही मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट Video में नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।